आप सभी का स्वागत है देखे और सीखे दर नीटिंग चैनल मैं सिब के लिए यहां पे एक बेबी सॉक्स लिखे आ हैं यानि सूज लिखे आ हैं बहुत ही प्यारी सिर्क खुबसर से लगेगी बनाने में भी आसान है जो सिंगल क्रोस्या बना रहे हैं सीख रहे हैं वह भी इसके लिए हमने जी आप लिया ओस्वाल की फॉरफ्लाई उन है यह पतली वाली और क्रोसय नेमबर यहां पर टू पंट फाइप में इस्तमाल कर रही हैं अचले इसे बनाना शुरूर करते हैं अगर थोड़ी से भी वीडियो अच्छी लगए तेक लाइक कर दें कमेंट कर आसे पहले तीन चीन बनाएंगे हं एक दो और यह तीन जादा लूस नहीं बुनेंगे हम इसे आप इस रींग के अंदर डालते वह हमें डब़ कोसे बनाना है total 18 डवल कोसे बनाएंगे है 18 डवल कोसे बनाके कंप्लीट करना इस मैजिक रिंग के अंदर तो कर लेते हुआ फ कर लेंगे इस तरह से और जो हमने तीन की चेन बनाई है यह वाली सबसे पहले इसमें डालते हैं हम स्लिप करते हैं इसे हम जॉइंट कर लेंगे चेन बनाएंगे एक, दो और ये तीन, तीन चेन हमारी पहली डबल कोसे होगी अब इसी चेन पर डालेंगे और हम डबल कोसे करेंगे ज्यादा बुड़ा डबल कोसे नहीं करना पर फिर उसके अगली वाली चेन में डालेंगे या भी हम दो डबल कोसे करेंगे इस राउंड में आपके पास 36 डबल कोसे आना चाहिए ठीक है हर चेन पर डालते हुए हम दो दो डबल कोसे बनाएंगे फर्स्ट राउंड में 18 डबल कोसे हैं, सेकंड राउंड में 36 डबल कोसे हैं ठीक इस तरह से करते हुए मैं यहां पर डबल को से कर लेती हुए नेक्स्ट देखते हैं कि क्या अभी करना है कि सेकंड लाइन में हमने 36 डबल को से बना की कंप्लीट कर लिया हुए सबसे पहले तीन चेन में हम यहां पर इसे जॉइंट करेंगे चेन बनाएंगे एक ठीक है सेकंड लाइन कंप्लीट करने की बाद अभी हाँ पर छे सिंगल को से बनाएंगे एक चेन में जुइंट के उसी चेन में लेंगे एक सिंगल को से हैं दो सिंगल को से हैं तेन सिंगल को से हैं चार सिंगल को से हैं पात सिंगल को से हैं और यह छे सिंगल को से हैं ठीक है सेक्स सिंगल को से हम नहीं कर लिया चेन बनाएंगे इधर मोड़ जाना है यह छे सिंगल को से हैं पर छे बनाएंगे एक दो तेन चार पांच और ये छे ठीक है फिर एक चेन लेंगे और इधा पलट जाएंगे टोटल अम यहाँ पे ग्यारा लाइन कम्प्रीट कर लेते हैं उसके बद दिखाते हैं हमारे दो राउंड हो गई ये तीसरी राउंड चल रही है ठीक है और राउंड कर लेते हैं फिर आज़ी अगे दिखाते हैं तो यहाँ पे लाइन हमारे कम्प्रीट होगे एक दो तेन चार पांच छे साथ आर्ट नो दस और एक बारा बारा लाइन हमने कम्प्रीट कर ली है अब यहां पे ठागे को काटते हूद फैसलाइठ लगा लेंगे अब यहां पे लेंगे और इसे हम इस तरह से यहां पर curved करेंगे अब जहां से स्टांट किया है इस जगह पे लेंगे रहींसे इस स्लाइठ करेंगे यहां से हांते किसकी से लाई कर लेते हैं किसकी से लाई कर लेते हैं कर सकते हैं इसके वाद धागे को कट कर लेंगे ठीक है कि पीस बनके रेडी होगी अब इसे हम साइड करते हैं अब यहां पर यलो कदर का धागा लेंगे यहां से हम चेन बनाना सुरू करेंगे सबसे पहले चेन हम यहां पर 15 बनाएंगे 15 चेन बनाना हमको दो तीन चार पांच छे साथ आत नौ दस क्यारा बारा तेरा चाओधा और यह पंद्र टोटल हमने यहां पर 15 चेन बनाके कंप्रिट कर लिए 15 चेन बनाके में कंप्रिट कर लिए अब क्या करेंगे इस जगा पर जो चेन है एक और दो यह दो चेन छोड़ते हैं एक दो चेन छोड़ते हैं तीसरी वाली चेन से में से हम जाइंट करेंगे तीसरी वाली चेन से हम जाइंट करेंगे एक दो और यह तीन क्रूशय को निकाला नहीं है बस इस जगह से लेंगे और यहां पर हम सिंगल क्रूशय करना शुरू करेंगे लास्ट के तीन चेन है वहाँ पर आपको छोड़ते ना है कह यहां से करते वह आएंगे और यहां पर देखें स्लेय कर्द यहां पर नमबर की चेन आएगे यहां से दो चेन छोड़ के पीसे यहां तक आते फिरीदी का फिनाफते हैं इधर भी हमने दो चेन छोड़ देखे एक और दू ठीक है अब यहां से हम 15 चेन बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे चार आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चाओदा और पंदरा टूटल हमने यहां से यहां तक 15 चेन बना दिए एक चेन आपको एक्स्टा बनाना है एक चेन जो एक्स्टा बना है इसी चेन को स्कीप कर देंगे यानि इसी चेन को छोड़ देंगे जिसमें धागा लगा वह इसकी बगल वाले नमबर यानि 15 नमबर चेन से हम यह कि अपिके लिदें इस कि पूरी ये girls single करते हुए हम इधर से मुड़ते यह यहां यहां से बुनते हैं हमने इसकी लाइन यहां तक हमने कम्प्लीट कर लिए एक चेन ले लिए हमने एक चेन लेने कार इधर पलट जाएंगे अब यहां से यानि कि हमारी दूसरी लाइन कम्प्लीट हो गए एक तो हमने चेन बनाई थी फिर यहां से सिंगल कोसे करते होगे फिर कि इसी तरह से सिंगल कोर से करते हैं पूरी लाइन हम कंप्टीट कर लेते हैं तो कुछ इस तरह से हमारी बन के कंप्लीट हुई है लास्ट वने चेन पर हम यहाँ पर पूरा नी बुनेंगे अब यहां से हम कलर चिंज करेंगे ठीक है अब यहां से फिर परपल ले लेंगे हम यहां पर अब इस धागे को हम कट कर लेंगे ठीक है तले से हम जॉइंट कर ल एक चेन बनाने के बद इसже पिलट लेंगी हम पिलटने के बाद इसी चेन से बनाना हम शुरू करेंगे इस जगह से सा muffin चायती इस पर्पल धागा भी हम लेती विछ चलेंगी अब इस दागे को टाइट कर लेंगे बाद में से हम सुई दागे के मदद से अरजेस्ट कर लेंगे अब यहां से जितनी भी छेने दीख रही है सभी को आपको इस तरह से सिंगल कोशेय करके कम्प्लिट कर लेना, ठीक है? कि इसी हम यह से बना यहें जैसे इसे बनाए त्यक्राइब करना आपको परपल से इसके रागिव दिखाते हैं कि हैं यो और भी यहां पे यह नो from लेने के बाद अब दिखिए हिस तरह से बेना एक चेन लेने के बढ़ियाangelader योग घ्याली स striks से कि अंदर से निकालेंगे और यहां पर हम एक सिंगल क्रोसे करेंगे फिर जिसमें डाला उसमें डालेंगे फिर अगली वाली चेंड से निकालेंगे इस तरह से फ्रेंट पोस्ट सिंगल क्रोसे हमें करना इस तरह से फिर इसमें डालेंगे यहां डालेंगे अगली वाले में निकालेंगे, single crosshair करेंगे फिर यहां पर डालेंगे और अगली वाले में निकालेंगे इस तरह से single crosshair करते हैं इस लाइन को हम complete कर लेते हैं फिर आखी दिखाती है कि क्या करना अब को यहां पर फ्रंट पोस्ट हमें सिंगल क्रोश्य कर लिए हुआ है अब एक चेन लेंगे इधर पलट जाएंगे अब हर एक चेन पर डालते वेजा से नॉर्मल सिंगल क्रोश्य कर रहे थे इसकी बाद वाली लाइन पर यह हमारी चौथी लाइन चल रहे थी ठीक है पांच वी चेन को छोड़ेंगे थर्ड वाला चेन को यहां तीसरी नंबर चेन पर डालेंगे और सिंगल क्रोश्य कर लिए याँ को चैन को चोड़ेंगे थ्रड वाला चेन को यहां तीसरे नमबर चेन पर डालेंगे और सिंगल क्रोस है करेंगे, एक हो गया, फिर एक चेन चोड़ेंगे उसके अगली वाली में, यह दो हो गया, फिर इसे चोड़ेंगे उसके अगली वाली में, तीन सिंगल क्रोस है, फिर इसे चोड़ेंगे, पाथ सिंगल क्रोस है, फिर इस यहां से नॉर्मल 6 सिंगल क्रोसे बनाएंगे अगली चेंसे काउंट करते होगे एक, दो, तीन, चार, पांच और यह छे होगे, अब यहां से जिस तरह से यहां पे हमने 6 बार घटा है, यहां पे आपको 10 बार घटाना है, इसे छोड़ेंगे, अगली बार लेंगे, एक हो गई, फिर इसे छोड़ेंगे, अगली वाली चेन में डालेंगे, दो हो गई, फिर इस चेन को छोड़ेंगे, अगली वाली में डालेंगे, तीन हो गई, फिर इसे छोड़ेंगे, अगली वाली में, चार, फिर इसे छोड़ेंगे, अगली वाली में, पांच, इसे छोड यहाँ पर 8 यह से छोड़ेंगे यहाँ पर बनाएंगे 9 पिर यहां छोडेंगे इसे बनाएंगे 10 ठीके 10 बना लिए 10 बनाने की बाद अब यहाँ पर 6 यह बनाएंगे तो यह पर डालेंगे उसके बगल वाली चेन से 6 सिंगल क्रोशे बनाएंगे एक दो तीन चार पांच और यह छे सिंगल क्रोशे नॉर्मल करने के वाद फिर हम यहां पर छे घट आएंगे ठीक है। इस चेन को छोड़ेंगे अब अगली वाली में तीन फिर इसे छोड़ेंगे अगली वाली में पांच ठीक है अब इसे छोड़ेंगे लास्ट वाली में छे हो गई अब यहां पर एक चेंड बनाएंगे अब जितनी भी चेंड दिख रही है सभी में एक एक सिंगल क्रोसे करते हैं अब हमारी लास्ट राउंड चल रही है इस बार हम घटाएंगे इसके बाद फिर हम जितनी भी स्टेज हैं सभी को हम इसकी स्लाइक कर लिए कीगा तो इसे छोड़ेंगे अगली बार लेंगे दो फिर इसे छोड़ेंगे अगली बार लेंगे तीन ठीक है तीन बार हमने यहां पर घटाएं अब नॉर्मल चार सिंगल क्रोसे करेंगे एक दो तीन और यह चार ठीक है तीन बार हमने यहां पर एक एक फंदा छोड़ते हैं तीन इसे चोड़ेंगे अगली बार में डालेंगे ये दो हो गया फिर इसे चोड़ेंगे उसके अगली वाली में तीन फिर इसे चोड़ेंगे अगली वाली में चार फिर इसे चोड़ेंगे अगली वाली में पांच फिर इसे चोड़ेंगे उसके अगली वाली में छे ठीक है अब यहां से नॉर्मल चार सिंगल क्रोशे करेंगे हैं एक दो तीन और यह चार ठीक है अब यहां पर फिर से हम तीन बार घटाएंगे इसे छोड़ेंगे अगली बार में लेंगे एक हो गया फिर इसे छोड़ेंगे अगली बार में दो हो गया फिर इसे छोड़ेंगे यहां पर लेंगे तीन हो गया ठीक है लास्ट में जो चीन है यहां पर हम एक बार बनाएंगे चार अब यहां पर हम धागे को कट करेंगे लंबा करेंगे धागे को थोड़ा लंबा करके इसके स्लाइए करनी है, इसलिए धागे को लंबा फ्रा करना है, अब इसे थोड़ा साइट में रखते हैं, अब यहां पे एक लंबी पटी बनाते हैं, ठीक है, यहां पे इसके स्लाइए हो जाएगी इनर, उल्टा करके इसकी सलाई करनी है इस तरह से नॉर्मल से सलाई है यहां से यहां तक इसकी सलाई करेंगे और इधर से यहां ठीक है और यहां से जो थोड़ा सा यलो कलर है तो यलो कलर से इसकी सलाई कर लेता है यहां पर दीखे दोनों साइड हमने 15 15 चेन लिए वा था इधर भ यहां पर हम फोटी चेंड लेंगे एक, दू, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आर्ठ, नौ, दस, ग्यार, बारा, तेरा, चाओदा, पंद्रा, सूल, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 49, और यह 40, ठीक है 40 हमने यहां पर चेंड बना लिए, 40 चेंड बनाने के बाद हमने यहां पर इस तरह से लेंगे आपको दिखाती है। पूरी दिद्र, हमानी डूँसे बनते जी, कमगी। बैल को छाह है तो आपको यहाँ बना सकती है। ता कि आप एक चैञ बना सकती है। बाद Omich 북 somm 18 एर यह चार सिंगल कुर साह करने की पाद नीचे जितनी भी सिंगल से बीट से अदीख सभी में एक-एक सिंगल कुर से करते हुए आएंगे और लास्ट वाली जी चैन है यह quyden यहां पर हम के बीच में हम Despitekr रेंगे और यह आपर जघज बनाते वें चार स्पिया करेंग एक है कि दो और सिधा करने का कुछ इस तरह से दिखेगे अब इस पट्टी को हम इसे सिधा करते हुए यहां से निकालके इधर लाएंगे ठीक है और इसे घुमाते हुए इधर से हम इधर लाएंगे अभी से हम यहां पर रखेंगे ठीक है और इस जगा से यहां से इसकी सलाई करेंगे अब चीधा रखते हैं हम यहां से इसकी सलाई करते हैं यहां तकाएंगे ऐसे लिया है ऐसे रखना आपको ठीक है यह वाली चेंसे हम डालेंगे और इस चेंसे निकालेंगे देखेंगे ऐँ आ करे अगरेंगे इसे चेंसे देखेंगे देखेंगे धमएफ्टास से और उसकी धालेंगे है पर इस गरी चेंसे, पर इसेदों डालनेखेंगे ज़केमे थचला से मदाखेंगे पर ही इसके अगली वाली चिन में लेंगे और उसके नेक्स्ट वाली चिन में डालेंगे अब इस तरह से हरी चेन को पकड़ते हुए हम यहां से यहां तक इसके स्लाइग कर लेंगे यह जो है चेन दीखे लीग यहां तर तर फिर दिखाते हुआ अपका आपे देखे हैं आपके देखे हैं मारी प्यार इसी गण की तैयार होग Gaussian कितने प्यार यह खुबबसत लग रही ही तुछ इस तरह से ह Coast है जोटा बड़ भी कर सकते हैं इस प्ậ्टि को थोड़ बढ़ा कर सकते हैं यहां तक ले जा सकते हैं जिस तरह से बेवी का पेर हो हेल्दी हो या फिर यह तो उस तरह से अफिसे अज़ेस्ट कर सकती है नीचे से कुछ इस तरह से दिख रही है यह आपको न्यूबॉंड से ले कि आपको यह थ्री मंद से ज्यादा बेबी को आ जाएगी है और इसी को नाप से अगर आप बना रहे हैं कुरोसे नंबर थोड़